परदेश सरकार के कैबिनेट मंतरी डाक्टर संजय निशाद ने रविकेशन और परविड निशाद को दोबारा टेकट मिलने पर कहा कि लोग सबा का चुनाओ, लोग तंत्र और राष्ट का चुनाओ है, राष्ट को फिर से विश्व गुरू बनाना है और फिर से सोने की सर सर साल में केवल 3,000 करोड रुपया दिया, लेकिन मोदी ने 6 सालों में 41,000 करोड रुपया देश के अंदर दिया है, उत्तर परदेश में अभी 400 करोड रुपया आया है, जिसमें गोरकपूर में 200 करोड रुपय का एक पार्क है, इसमें निशादों के लिए फिरी का बीम कर रहा है वहाँ पर जाकर नीतिया बना कर लाता है इसलिए पूरे देश में 400 सीट जीतेंगे इस समझ में गुरकपुन ने उस से बात करते हुए परदेश सरकार के कैमिनेट मंतरी डाक्टर संजय निशाद ने कहा कि जनता ने ये बड़ा लोक तंत्र का चुनार जो है लोक सभा का चुनार रास्ट का चुनार और रास्ट को फिर से बिश्व गुरु बनाना है फिर से सोनी की चिडिया बनाना है रास्ट को फिर जनकल्यारी करनी नीतियों को धरातल पलाना है इसलिए जनता ने तैं करना कि म मोदी गद्दी बैट जाएं वो गलती जनता नहीं करने वाली क्योंकि हर जाती हर धर्म हर बर्ग को तुकि आज मचवारों को जिस पार्टी में हैं जो बिपक्स के लोग सतर साल से मचवारों को 10 रुपया भी नहीं दिया था और तीन हजार 67 साल में 3000 करोड़ दिया और आप कि साड़े 6 साल में मोदी जी ने एक तालिस जार करोड़ पर पूरे देश के निशादों दिया और नीतियां बना के उन्हें आज देखे कि हम उत्तर अभी पहली वजट में अभी उत्तर प्रदेश में भी मैंने 400 क्रोड़ रुपय का वहट 200 क्रोड़ का एक का पार का गोर में शिक्षा मिले तो इस चेत्र में जो हैक्टर है निसाद बाहुल सीते हैं आपका संतकभी नगर और गोरपुर हैं तो यहां के लोगों ने निसाद पार्टी पर विश्वास किया निसाद पार्टी को खड़ा करके इतना बड़ा किया है कि 70 साल में पहली बार है कि एक वकील डाक्टर संजय को मान रखा और निसाद पार्टी को अपनी पार्टी मान कर अपनी समस्याओं के समधान के लिए रखा है इसलिए नेता नहीं कोई विकास करता है नीतियां विकास करती है और नीतियां निसाद पार्टी बनारे है कितना देश में और यूपी में कितन जिताना सौ्ट